नमस्कार। देश में संसद है, संसद चल रही है। संसद में हमारे और आपके द्वारा चुने हुए जनप्रतिनिधि बैठे हैं और सत्ता बैठी हुई है, प्रधानमंत्री बैठे हैं, पूरी की पूरी कैबिनेट बैठी है, लेकिन ऐसा लगता है देश की संसद तक देश की जनता का दुख दर्द पहुंच नहीं पा रहा। सत्ता की आंख में आंसू तो आ रहे हैं, लेकिन वे आंसू किसानों के लिए नहीं हैं। आइए न्यूज क्लिक के खोज ख़बर कार्यक्रम में हम बात करेंगे कि किस तरह से देश की संसद देश की जनता के दुख दर्द की नुमाइंदगी नहीं कर रही है, उससे व्यथित नहीं हो रही है और क्यों नहीं हो रही है। संसद के सत्र में लगातार प्रधानमंत्री का भाषण हम सुन रहे हैं। हमें पता चल रहा है कि वे किस तरह से किसानों के बारे में, किसानों के आंदोलनों के बारे में सोच रहे हैं, उसका क्या कहकर मजाक उड़ा रहे हैं। आज देश के प्रधानमंत्री ने कहा कि उन्हें चिंता है किसानों की, और देखिए कितनी वाजिब चिंता है। 26 नवंबर से जिस देश में जहां पर संसद बसी है, देश की राजधानी दिल्ली में, इसके चारों ओर लाखों की तादाद में किसान बैठे हुए हैं। ये किसान अपनी मांग लेकर आए हैं कि ये तीन किसान बिल, तीन कृषि बिल जो सरकार ने पारित किए हैं, ये जो कानून बने हैं, ये उन्हें मंजूर नहीं है, इन्हें वापस लिया जाना चाहिए। Supreme Court भी अपने आप इसमें दखल देके कह चुका है कि 18 महीने के लिए इसे स्थगित किया जा सकता है। सब कुछ हो रहा है और हमारे प्रधानमंत्री कहते हैं, फिर दोहराते हैं कि इन किसान बिलों में कुछ भी खराब नहीं है। उन्हें अभी तक समझ नहीं आया है कि किसान क्यों नहीं समझ पा रहे हैं कि यह बिल उनके लिए अच्छे नहीं हैं। संसद में एक के बाद एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसानों पर हमलावर होते हैं, किसान आंदोलनों पर हमलावर होते हैं। वे अलग-अलग ढंग के नाम इन किसानों को देते हैं, कभी आंदोलन जीवी, कभी परजीवी और भी ना जाने क्या-क्या। उनकी जो पूरी पार्टी है इन पर कैंपेन कर रही है। और आज भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से किसानों की मांगों को सिरे से नकार दिया, उससे लगता है कि प्रधानमंत्री की आंखों में आंसू जरूर आते हैं, लेकिन वे आंसू किसानों के लिए नहीं, वे आंसू गरीबों के लिए नहीं, वे आंसू आते हैं अपने पॉलिटिकल फायदे के लिए। और इसे आज दोबारा उन्होंने देश की संसद में इस बात की गवाही दी, इसे प्रमाणित किया और सिरे से तमाम मांगों को यह कह के रफा दफा कर दिया कि सुनने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वे जनप्रतिनिधि तो हैं, लेकिन शायद जनता की आवाज और इन कृषि बिलों में क्या खराब है यह उन तक उनके सलाहकार अभी तक नहीं पहुंचा पाए हैं। इसी संसद सत्र में दो तीन और भाषणों की चर्चा रही, जिसमें हरसिमरत कौर का भाषण जो उन्होंने किसान आंदोलन और किसानों के मुद्दे पर दिया उस पर चर्चा रही, और साथ ही साथ तृणमूल कांग्रेस की महुआ मोइत्रा के भाषण की काफी चर्चा रही। इन दोनों नेताओं ने बहुत तीखा सवाल, तीखा प्रहार भाजपा की फांसीवादी राजनीति पर किया। इन्होंने बताया कि जो सरकार चलाई जा रही है, जिस तरह से कानून पारित किए जा रहे हैं, जिस तरह से पूर्व चीफ जस्टिस को संसद के अंदर बैठाया जा रहा है, वह सब लोकतंत्र के लिए खतरे की घंटी है। लेकिन दिलचस्प यह बात है कि ये दोनों अलग-अलग राजनीतिक पार्टियों की नुमाइंदगी करती हैं संसद में, और इनके भाषण को तमाम राजनीतिक दलों का समर्थन मिला जो विपक्ष में बैठे हुए हैं। और शायद लोकतंत्र की इस समय सबसे बड़ी जरूरत यही है कि सच को बोलने वालों के समर्थन में खड़ा हुआ जाए, उसे आगे बढ़ाया जाए। दबाव कैसे बनाया जाता है, रेड्स कैसे पड़ती हैं, गिरफ्तारियां कैसे होती हैं, साजिशें कैसे रची जाती हैं, यह एक ऐसी सतत प्रक्रिया है जिसकी धीरे-धीरे सच बोलने वालों को आदत सी पड़ती जा रही है इस देश में। यहाँ पर मैं जिक्र करना चाहूंगी, आपके साथ साझा करना चाहूंगी वाशिंगटन पोस्ट की बहुत ही अहम खबर, जिस पर चर्चा करना आज इस लोकतंत्र के लिए बेहद जरूरी है। इस वाशिंगटन पोस्ट की इस खबर में, जिस पर उसके जो संपादक हैं उन्होंने बताया कि ढाई साल से काम चल रहा था, इस रिपोर्ट के मुताबिक भीमाकोरेगांव मामले में जिन लोगों की गिरफ्तारी हुई थी, उन गिरफ्तारियों के पीछे जो एविडेंस पुलिस ने पेश किए थे, उन एविडेंस के बारे में गंभीर संदेह पैदा होता है। इस रिपोर्ट में सीधे-सीधे बताया गया है, जिसकी जांच पड़ताल वाशिंगटन पोस्ट की टीम ने की थी और उन्होंने एक आउटर एजेंसी से भी सपोर्ट लिया था, जिन्होंने ये जो साक्ष्य पेश किए गए थे कोर्ट में, उसकी जांच की। यहां पर आप देखेंगे इस समय जो खबर आपको दिखाई दे, दी जा रही है स्क्रीन पर, उसमें बहुत साफ साफ शब्दों में लिखा गया है कि भीमाकोरेगांव मामले में दिल्ली के एक सामाजिक कार्यकर्ता, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट रोना विल्सन की गिरफ्तारी हुई थी और रोना विल्सन की गिरफ्तारी में बहुत अहम साक्ष्य जो पुलिस ने और जो जांच एजेंसी ने पेश किए अदालत में, उसमें सबसे बड़ा साक्ष्य था कि लैपटॉप पर उन्होंने किस तरह से देश में सत्ता को बदलने और यहां तक कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हत्या की साजिश करने की कोशिश की थी। यह रिपोर्ट बताती है कि ये जो सारे के सारे साक्ष्य प्रस्तुत किए गए, यह दरअसल फैब्रिकेटेड थे। यह जानबूझकर उनके लैपटॉप के अंदर छेड़छाड़ करके घुसाए गए थे और इसका पूरा का पूरा क्रम ये रिपोर्ट बताती है। इस रिपोर्ट के जरिए यह सामने आया है कि यह गिरफ्तारी, यह पूरी की पूरी साजिश को जिस तरह से वीव किया गया, इस पर गंभीर सवाल खड़े हुए हैं। यह सवाल उस समय भी उठे थे कि जब यह साक्ष्य प्रस्तुत किए जा रहे थे कि ये जो लैपटॉप है जिस पे इतने बड़े-बड़े साक्ष्य हैं, वह कैसे। इस रिपोर्ट में यह बताया गया है कि तकरीबन एक साल पहले से रोना विल्सन के लैपटॉप से छेड़छाड़ करने वाले वायरस मौजूद थे। हालांकि जांच एजेंसी जो वहां की है उसने यह नहीं बताया कि इसके पीछे कौन लोग थे, लेकिन यह सौ फीसदी बताया कि यह जानबूझकर किया गया। जो भी विस्फोटक सामग्री उनके लैपटॉप से मिली, यह दरअसल उन्हें फंसाने के लिए कहीं दूसरी जगह से इसमें डाली गई थी। और दिलचस्प बात यह है कि दो साल से गिरफ्तार रोना विल्सन और उनके पूरे के पूरे समर्थक लोग, और उसके बाद की जो गिरफ्तारियां हैं, चाहे वो सुधा भारद्वाज हों, चाहे गौतम नौलखा हों, चाहे वरवरा राव हों, या बाकी तमाम बुद्धिजीवी जो ढेरों बुद्धिजीवी भीमाकोरेगांव में मामले में गिरफ्तार किए गए हैं, उन सबको इसी साजिश का हिस्सा बना के गिरफ्तार किया गया था। और आज मुंबई हाई कोर्ट में रोना विल्सन के वकील ने इस रिपोर्ट के आधार पर पेश किया है। उन्होंने कहा है कि इस आधार पे इन्हें जमानत मिलनी चाहिए और दोबारा से साक्ष्य की जांच एक इंडिपेंडेंट सिस्टम के द्वारा की जानी चाहिए। इस रिपोर्ट को पढ़ा जाना, समझा जाना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इस तरह से दबाव बना के, एक तरह से गिरफ्तारियों का आतंक बना के बहुत सारे जो असहमति के स्वर हैं उन्हें कुंद करने, बंद करने की कोशिश हो रही है। भीमाकोरेगांव के मामले में वाशिंगटन पोस्ट की जो खबर आई है, इस पूरे एपिसोड पर हमने बात की मुंबई के वरिष्ठ वकील मिहिर देसाई से। आइए जानते हैं कि वह कैसे देखते हैं कि साक्ष्यों के साथ छेड़खानी कितनी जानलेवा हो सकती है, क्योंकि वे लंबे समय से इस मुद्दे पर आवाज उठाते रहे हैं।
NewsClick में आपका स्वागत है मिहिर जी। आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि अभी जो वाशिंगटन पोस्ट में खबर आई है और जिसमें उसमें बताया है कि किस तरह से जो रोना विल्सन के गिरफ्तारी के समय जो साक्ष्य दिया गया था वो फैब्रिकेटेड था, वह आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, ये जो आ, मैं रोना विल्सन के और दूसरे जो कई लोग हैं उनके डिफेंस टीम का पार्ट हूँ और कई भी वकील है। तो ये हम लोगों ने सोचा था कि रोना विल्सन का जो कंप्यूटर है क्लोन कॉपी वो भेजा जाए। आ, ये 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 नतीजे पे आने के लिए कि ये सचमुच इनके कंप्यूटर से मिले हुए पेपर्स है कि नहीं। तो इसलिए आर्सेनल करके जो ऑर्गेनाइजेशन है इंटरनेशनली बहुत रेप्यूटेड है, आ, उनके पास हमने भेजा और बोला कि आप जरा देखिए और हमें बताइए, एक रिपोर्ट दीजिए कि सचमुच किसके हैं। तो आर्सेनल ने बहुत काफी महीनों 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 तक इसके ऊपर रिसर्च किया और उसके बाद में वो इस नतीजे पे पहुंचे कि ये पूरे जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो दस डॉक्यूमेंट हमने उनको कहे थे कि ये डॉक्यूमेंट्स की आप जरा जांच कीजिए, ये दस के दस डॉक्यूमेंट प्लांट किए गए हैं। यानी ये रोना विल्सन के कम, विल्सन के कंप्यूटर पे है, लेकिन वो रोना विल्सन के डॉक्यूमेंट नहीं है, उन्होंने बनाए हुए डॉक्यूमेंट नहीं है, उन्होंने टाइप किए हुए नहीं है, उन्होंने कॉपी किए हुए नहीं है, उन, उनको ईमेल आए हुए नहीं है। तो ये जो पूरे सब डॉक्यूमेंट्स है वो एक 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 तरह से देखा जाए तो फैब्रिकेटेड डॉक्यूमेंट्स है जो उनके कंप्यूटर में बिना उनको पता चले प्लांट किए गए हैं उनको इम्प्लीकेट करने के और दूसरे जो दूसरे जो है उनको इम्प्लीकेट करने के लिए। तो हमें आ, ये खुशी है कि जो बात हमारे क्लाइंट्स पहले से कह रहे थे कि ये सब डॉक्यूमेंट्स जिसके आधार पे उन्हें अरेस्ट किया गया है, ये डॉक्यूमेंट्स हमारे है ही नहीं, वो बात अब साबित हो चुकी है।
मिहिर जी, एक चीज जो बहुत अहम है, यह आपको कैसे ये सेंस हुआ कि ये जो साक्ष्य पेश किए गए हैं, जो डॉक्यूमेंट्स हैं, ये फैब्रिकेटेड हैं, और यह प्रक्रिया कैसे आपने सोची कि अमेरिका भेजा जाए, और क्या वो जो जिन्होंने जांच की है उस उसकी ऑथेंटिसिटी पर कोई दबाव बनाया जा सकता है, मतलब आगे का प्रोसेस क्या रहेगा इस रिपोर्ट के आने के बाद?
देखिए, इसमें पहली बात तो ये थी कि ये जो पहले तो हमारे जो क्लाइंट्स थे वो कह रहे थे कि ये जो डॉक्यूमेंट्स वो लोग बोल रहे हैं हमारे कंप्यूटर से मिले हैं, उसके बारे में हमें कोई पता है ही नहीं। तो ये एक बात थी। दूसरी बात, जैसे कि आपको शायद याद होगा कि रोमिला थापर के केस में Supreme Court गए, रोमिला थापर और कई अन्य लोग Supreme Court गए थे इनके अरेस्ट के मामले में। तब Supreme Court के जज जस्टिस चंद्रचूड़ ने खुद बोला था कि ये डॉक्यूमेंट्स की जेन्युइननेस पे डाउट है। तो फिर जब ये आ, आ, हमने कोर्ट में एप्लीकेशन किया, आ, पुणे कोर्ट में, तभी पुणे में चालू था केस, तो पुणे कोर्ट में एप्लीकेशन किया कि ये लोग जो जिस पे रिलाई कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट्स नहीं, लेकिन जो कंप्यूटर पे रिलाई कर रहे हैं उसकी क्लोन और मिरर कॉपी हमको दी जाए। कोर्ट ने ऑर्डर किया दी जाए, फिर उन्होंने बना के आ, काफी समय लगा वो मिलने के लिए, लेकिन फाइनली हमको मिली। और वो मिलने के बाद हमने सोचा कि अभी किस तरह से हम तय करें कि हमारे क्लाइंट कह रहे हैं कि ये बरोबर नहीं है, ओरिजिनल नहीं है, लेकिन we are not experts, we are lawyers. तो तो we wanted an independent international organisation to to say yes और no. It could be yes, it could be no, we we didn't know when we sent it. तो हमने हमने भेजा कि ये जो बहुत ही इंटरनेशनल बॉस्टन बॉम्बिंग में है, टर्किश ह्यूमन राइट्स अटैकर्स के अटैकर्स का केस था, उसमें भी इन्होंने, ये लोग कोर्ट में भी गए हैं, ये लोग ने गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट, प्राइवेट सबको, सबकी फॉरेंसिक एग्जामिनेशन की काफी सालों की उनकी ये है इलेक्ट्रॉनिक एग्जाम की। तो उनके पास हमने भेजा कि आ, उनके पास जांच करवाए कि इसमें सच क्या है, कितना सच है कितना नहीं। और जब जांच का रिजल्ट आया तो हम खुद चौंक गए थे कि ये सभी डॉक्यूमेंट्स, एक दो नहीं, सभी के सभी डॉक्यूमेंट्स प्लांट किए हुए हैं। तो ये हम हमारे हिसाब से बहुत ही महत्वपूर्ण इस इस केस का हिस्सा हो गया है।
और अंत में दो लोगों का जन्मदिन जो आज पड़ता है उसका जिक्र मैं आपके साथ करना चाहती हूँ। पहली हैं नवदीप कौर, 24 साल की दलित एक्टिविस्ट, लेबर राइट्स एक्टिविस्ट, जो 12 जनवरी से जेल में हैं और उनके परिवार वालों ने आज दोबारा इस बात को रखा कि किस तरह से नवदीप के साथ यौन शोषण हुआ, यौन उत्पीड़न हुआ जब वह हिरासत में ली गई। और वे लंबे समय से तब से लेकर अभी तक उनका परिवार और उनके वकील कोशिश कर रहे हैं कि उन्हें जमानत मिल पाए, लेकिन उन्हें जमानत नहीं दी जा रही। नवदीप की गिरफ्तारी इसलिए हुई है, जो उन पे आरोप लगा है कि जो वहां पर कुंडली में जो यूनियन का काम वह कर रही थी, मजदूरों के साथ लगातार सक्रिय थी, किसान आंदोलन के साथ लगातार सक्रिय थी। इसमें एक्टिविस्ट का कहना है कि इसी वजह से उन्हें निशाने पे लिया गया। वहीं पुलिस का यह कहना है कि वह भड़काने का काम कर रही थी, इसलिए उन्हें गिरफ्तारी में लिया गया। आज नवदीप अपना जन्मदिन जेल में मना रही हैं। और उसी के साथ याद आता है कि आज दुनिया के एक बहुत महान कवि और नाटककार बर्तोल्त ब्रेख्त का भी जन्मदिन है। बर्तोल्त हर संकट के समय याद आते हैं। बर्तोल्त की बहुत मशहूर पंक्ति है कि अंधेरे समय में भी गाए जाएंगे गीत अंधेरे समय के बारे में। आज मैं उनकी कुछ कविता पंक्ति के साथ आपसे लूंगी विदा।
यह कविता है आने वालों के नाम। सचमुच मैं अंधेरे युग में जीता हूँ, सचमुच मैं अंधेरे युग में जीता हूँ। एक मासूम बोल बेवकूफ़ी की अलामत है। जिस इंसान के माथे पर शिकन नहीं, वह पत्थर दिल है। कोई आदमी हंसता है तो जान लो उस तक अभी पहुंची नहीं बुरी खबर। शुक्रिया।